कि हलो यूपी एस्पिरेंट और कैसे आप सब यार उमीद है पढ़ा लिखाई अच्छी कर रहे होंगे आप सब है ना आज देखिए काफी इंपॉर्टन शेशन होने वाला है खास कर हमारा एवरेज में और एक आज नई अचीवमेंट हम लोग हासे करेंगे पक्का करेंगे देखो आज क्या है हमारा तीसरा शेशन है इसके पहले दो ले आए हैं बहुत सांदार शेशन थे वो उसको जरूर देखिएगा तब इस पर आईएगा आपको एक बहतर समस्य क्या होगी एवरेज की मिलेगी एक बात और कहूंगा टेलिग्राम चैनल डिसक्रिप्शन बॉ आपको यहां पर रिलाय होना है बहुत अच्छे से एक पकड़के उसको अच्छे से कंप्लीट करना है यहना गोल गोल नहीं घूमना यार नहीं तो फिर समय निकल जाता है और हम बहुत पीछे रह जाते हैं ठीक है और जैसे कुछ लोग मुझसे पूछे कि बुक्स का क्या है तो मैं कह रहा हूँ बुक्स लेने की कोई जरूरत नहीं है कोई भी जरूरत नहीं है हर बुक में यही सब कोश्चन्स होंगे लेकिन उनका करने का तरीका बहुत क्लिष्ट होता है बुक का तो नहीं लेना है क्या करना है जितने कोश्चन कराऊंगा अब आप बताओ ना लगभग 75 कोश्चन की मैं बात कर रहा हूं हर एक सेक्षन में मैं बताता हूं 50 कोश्चन स्टाटिक करेंगे और 50 कोश्चन पीवाई क्यू करेंगे है ना क्या करेंगे पीवाई क्यू अब आप सूची लगभग 75 कोश्चन एक टॉपिक पर कर लो और क्या चाहिए और मैं कहा लोग इस स्यादा सीसाट में चिर्फ 33 परसंट लाना है कितना 33 परसंट तो क्यूं हम यह सोचें बिना मतलब का कि हमें क्या करना है जो है अपना सरदर्द पाल के रखना है तो प्लीज ऐसा कुछ मत करिए जो पढ़ रहे हैं उसको सिद्दत से पढ़िए इतना कर लेंगे आप प्रिवेस एक क्वेश्चन उठाए हराम से सॉल्फ होगा और क्या चाहिए आपको बिड़ा मतलब का बुक कड़े लगाने से चल गए थे कठर बाद में पता चला कि एक विद्द्यार्थी के अंग को 56 का पर 42 लिग दिया गया तथा एक अंड विद्द्यार्थी है उसका बट्रीष के हसान पर 74 लिग दिया गया तो सही उसत गया दिज्याद दिए अब दीखे यहां समस्या गया है समस्य यहाई कि 14 विद्यार्थी थे उनका उसत अंग दे रखा था लेकिन बाद में पता चला कि दो विद्यार्थी ऐसे हैं कि एक का अंग 56 के स्थान पर 42 और दूसरे का 32 के स्थान पर 74 पढ़ लिया गया तो सही उसत ग्याद कीजिए है ना अच्छा सवाल इस टाइप एक क तो करनी है ठीक है कि यह टाइम टेकन है थोड़ा सा टाइम टेकन होगा चलिए तो मुझे क्या करना है मैंने हमेशा पताया है कौन सा मेथाट फॉलो करना है टोटल मेथा कौन सा मेथाट भूलना नहीं है और सथ में हमेशा टोटल पर जाएंगे को दिकत चलिए आए क्या क अब कह रहा है कि एक भी दयरती है जिसके 56 के इस्थान पर कितने आगे 42 कितने आगे 42 अच्छा यह पता ही ज्यादा हुआ है कि हम ने कम जोड़ लिया ना बही जोडना कितना था छह पंग जोड़े कम कितना हो 42 यह बादा कम जोड़े ओ तो भाई average तो कम ही दिखाएगा तो मतलब जोड़ना पड़ेगा हमें हाई की नहीं कम जोड़े है तो जो difference से उसको जोड़ना पड़ेगा तो यहाँ difference कितना आया है बूलेंस कितना आया देखा जाता है 14 तो क्या कर लिए प्लस कर लिए 14 है ना ज़ादा लिख दिया गया अगर ज़ादा लिख दिया गया TAB भी तो हमारा अपर होसर कि लख गया जादा जो लख दिया घया उसको कम कर दो क्या कर देंगे कम कर? 34 में 32 अगर ढाइंगे तो कितना बचएगा BLE ना 42 के tips 22 को क्या करें गे पहले यह देख लिए हमने क्या किया is Новài fellow कर दिया इस को हटाया कितना चराधा क्या है क्यों क्यों क्लेमं क्यों हमने क्या सबते चाल्स मा पंले उसको मात अ вас प्लस माइनश करेंगे तो हमारा וट्ष क्या जाएगा नाइंट 66 बोलें ना जोड़ है कैसा है करक्ट है मतलब करक्ट मतलब सही जोड़ है अगर यह सही जोड़ है ठीक है अगर यह हमारा सही जोड़ है तो क्या लिखेंगे 69 66 divided by कुल कितने विद्यारती थे 14 है ना 14 से भाग दे दीज़ा चलिए काटते हैंगे कितना जाएगा कितना गया 69 किसी option में देख रहे है 69 यस option C is correct बूले ठीक है ना मैंने कि से देखो क्या किया यार अगर आपने session 2 देखा हो ना एक दम मुझे में अच्छे से थी यही सब किया गया है टिक प्लीज जा के देख लीजेगा हाँ एक बात आपको बताओ कि कि द्यान से सुनना होता क्या है कि प्रिलिम्स के थोड़ी सी fact के बाद कर लेंगी क्या होता है जो c sat नहीं qualify करते उसमें समस्या क्या है जहां से नंबर एक problem का बाती है टाइम की आप हमेशा देखेंगे आपको time हमेशा कम पड़े जाएगा अगर आपने एक्जान दिया हो जो भी है आप जानते हैं कि समय कम पड़े जाता है क्यों होता क्या है कि हम क्या करते हैं comprehension है न सौल्व करने में लगते हैं comprehension के कुछ पैसेज चोटे होते हैं कुछ पैसेज बड़े याद करिए जो पैसेज बड़े होंगे उनका question आप आसानी से tackle कर जाओगे लेकिन जो question चोटे होंगे पैसेज वो इतना घुमात ही होता है कि उसके option ही आपको समझ में नहीं आएंगे paragraph तो समझ में आगा लेकिन option लगाते समझ डर होता है और comprehension में आप कभी भी sure नहीं हो पते क्या नहीं हो पते sure जब surety है ही नहीं तो हम comprehension को क्यों जादा समझ देते हैं क्योंकि human behavior है वो यह सोचता है कि इसको पढ़के मुझसे कैसे नहीं होगा तो आपने क्या किया लगभग 25 से 30 comprehension आए अगर आपने क्या किया इस पे एक घंटे से प्लस 1.15 सवा घंटे आप दे देते हो और पेपर तो दो ही घंटे का अब बचे 45 मिनट में ना आप reasoning सही से कर पाते हो ना math कर पाते हो और surety यहां भी सवारटी नहीं है तो यहां 45 में आप इतने घंटा जाएंगे टाइम ही नहीं बचेगा तो यहीं failure हो जाता है मैं फिर्स कहरा हूं अकर आप math और reasoning पर रिलाए हैं और यहां पर 40 plus question कितने 40 plus question और plus लगबग 10 question आप इसके कर लिए किसके कर लिए comprehension के तो आपके 50 plus question आप सही से करके आजाईए मैं कर रहा हूं guaranteed आपके यहां पर 33 कलने तो 27 सहीं है ना 33 marks आपके बहुत आराम से आजाएंगे लेकिन अगर इसमें 40 plus reasoning और math में नहीं हो रहा मेरे करना है reasoning को अच्छे से पढ़ना है तभी मज़ा आएगा फिर से बोले तभी मज़ा आएगा नहीं तो मज़ा नहीं आएगा इसको नोट डाउन कर लीजिए अगर लाश्ट में सी सैट नहीं फसना चाहते हो तो जिनका math अच्छा है उसका तो आराम से हो जाता है लेकिन जो कॉम्प्रिहेंशन पर गया एक बात धोखा मिलता है तो प्लीज उस धोखे से बचिएगा बहुत अच्छे इस्टूडेंट ऐसे होते हैं जो जीएस में तो कर ले आते हैं लेकिन सी सैट में नहीं क्यों क्यों वह अभी से उसकी तैयारी नहीं करते हैं हमें क्या करना अभी कि socialism एंगे अगा आएंगे टाइप थ्री ठीक हैं बहुत अच् Конечно है टाइप थ्री में और हम लों कोशीष करेंगे कि इसको बहुत आसानी से समझें ठीक है से जैसे दो, जैसे दो, दो के बाद अगली चार, चार के बाद छे, तो ये दो से नहीं कट रही न, कट तो ये रही है, तो ये क्रमागत है, क्रमागत मतलब इसके जिश्ट बात कौन सी, फिर उसके बात कौन सी, ठीक, अब लिखा है पाँच क्रमागत, मतलब फाइब कंजिक बार इस टाइप एक कोश्चन यूपेसी में आए हैं जब हम यूआई क्यू करेंगे ना तो आपको दिखाऊंगा मैं ठीक है थोड़ा से और डिटेल में होता है अभी तो पहला कोश्चन है इसलिए हम थोड़ा ऐसा लिए है ठीक है इजी शुरू करें देखो क्या करना जब दो ऐसा कभी सवाल आए पांच लिखा हो साथ लिखा हो नौ लिखा हो आप क्या करिएगा पांच ठोलैन किछलेगा नौ आए गया नौ लाइन तो पांच भी लेंगे वन टो त्री फोर फाइफ लिख लिए हैब करें पांच का और सत कित exc 설 lied it č опас का जब कभी यह कह अवसर Dim ही बात है तो हमने क्या लिखा 84 को यहां लिख दिया क्योंकि हमें और सच चाहिए और सथ हमेशा बीच का होता है क्योंकि average होता है अब यहां से consecutive निकालना है मतलब क्रमागत निकालना है तो यह बताए इसके पहले इसके पहले क्या आएगा 82 और इसके पहले क्या आएगा 80 नहीं और इसके बाद क्या आएगा 86 और इसके बाद क्या आएगा 88 यह बीच का क्या हुआ अगर इसको हम जोड लें और पान से भाग दे दें तो आएगा तो 84 ही क्योंकि यह सीजी सी बात है ठीक अब सबसे बड़ी संख्या कौन सी है 80 और सब किसी option में दिख रहे हैं कि समझवाया मुझे लगता है बहुत अच्छे से होगा मैंने क्या बताया अगर पांच क्रमागत समसंख्याओं का आउसत चौरा सी दिया है तो हम क्या करेंगे हमेशा पांच लाइन खीचेंगे और जो आउसत है उसको बीच में रखेंगे फिर क्रम समस्या हो तो प्लीज आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे मुझे नहीं लगता समस्या आएगी रिवाइस करके दोबार देख लीजेगा चले आगे कि अचले के अज़ें को सक्षाम मैं को रखेंगल और आठे है चोड़ा तो अज़़ा है जान से देखिए और और इससे साथ करमागल बिसं संख्या का ओर सतावना है तो बड़ी संख्या तथा चोटी संख्या का जोण याद किजे मैंने क्या बोला अगर कोई भी पांशा नो हो तो क्या करेंगे लाइन उतनी ही खीचेंगे तो खीच लीजिए वन टू थी फोर फाइब सिक्स और सेबन अब कह रहा है तो बीच में बैठा दो ना तीन इधर तीन इधर 57 यहां आगया यहां तब कोई समस्या अब क्रमागत कह रहा है और भी विसम विसम मतलब जो दो से ना कटे बोले ना विसम मतलब जो दो से ना कटे तो क्या करेंगे हम लोग आगे बढ़ा दीजिए तो यहां कितना आजाएगा 55 फिर कि आएगा 61 और फिर कि आजाएगा 63 आएगा ना बोले ना 63 बहुत बढ़िया और इधर कि आ जाएगा 55 53 और 51 तो सबसे बड़ी संख् सबसे चोटी संख्या यही तो हुई अगर यही हुई तो जोड लीजिए यह जोड लेते हैं तो क्या लेकिन दें 51 प्लस 63 तो 3 1 4 और 5 6 11 तो 114 कहीं आप्शन में दिख रहा है दोस्तों हाँ दिख रहा है यह आप्शन इस करेक्ट इजी है इजी क्या बहुत है आसान है सर मिले गाई साइब के यह उप्यसिंग क्वेशन मिलता है ठीक है ठीक अभी एक ट्रिक बताऊंगा अगले सशन में कि आराम से हम लोग क्या करेंगे आराम से कैसे सी सैट पेपर को बहुत इजी तरीके से टाइम में खतम कर सकते हैं ठीक बिलकुल आप साथ में चुड़े रह करते हैं सभी पांच क्रमागत समसंख्या का उसत 40 है कितना है 40 है ठीक है माल लिया मैंने सभी पांच क्रमागत समसंख्या का उसत 40 है यदी बड़ी संख्या और चोटी संख्या का गुड़ा पूछ रहा है ठीक है पांच लिख लो 12345 मैंने क्या बोला बीच वाली संख्या मै लिखते हैं तो 40 को बीच में बैठा दो अब यह दो आगे चले यह दो पूछे तो यहां से एक आगे गए तो कितना आगे बैल इस फिर 44 कि पीछ्छा जाएं अर्टिस और 36 अब कह रहा है बड़ी और छोटी का गुड़न फल तो 44 गुड़े 36 कर दीजिए क्या होगा उत्तर क क्या होगा उत्तर तो किया होगा इसको गुड़ा करने पर आपको आएगा ठीक है मैंने अलड़ी करके रखा था यार देख लेना ठीक है ऑप्शन भी स्करफ्ट कोई दिकत चले अगला कुश्टन करते हैं आए एक मिनट का टाइम दूं करो गए देट मिनट का टाइम चले यू है वन मिनिट फॉर दिस क्वेश्टन दो इट करिया चले करिये करिये फटाफट फटाफट जल्दी से बताइए उत्तर क्या होगा कमेंड वॉक्स में कमेंड कीजिएगा क्वेशन नंबर 16 का एंसर क्या है ठीक है मैं देखूंगा जरूर विस्वास करिया आप ठीक है जल्दी.. जल्दी.. चमण.. मूँवन.. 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 ट्रूर चले ला.. 10 Seconds of 10 Seconds.. only 10 Seconds is remaining.. Only 10 Seconds are remaining.. कि यह जब हमपधते हैं सबहल क्या है सभी क्रमागत संख्या का ओस्द क्या होगा जब पहली पांच आपस्घ्र दिर्शक भिए और स्वालियों यह फmäßig त्यद् Nano ऐट यह यह समय त्थ क्या होगा जब 5 आ प्रमागत संख्यां का ऊस्द् गया होगा जब पांच का वस तो दी याई ना अम यह 5 का तो पता है तो थीक है पांच को बैठा लेते हैं 1-2-345 बीक में किसको बैठाना है 63 बैठा अब भठा दिये रहा है इसको दो आगे ऑदट पीछे चलते हैं क्या जणक है 25 और 67 पीछे आएंगे 61 और 59 अब मुझे बताइए लेना तो 9 है हैं कितनी 5 अब मुझे यह बताइए लेना तो कितनी है 9 हैं कितने 5 ठीक है अब क्या करेंगे अब यहां पर कितनी है 5 तो हमें क्या करना पड़ेगा चार आगे चार पीछे बीच में रखना पड़ेगा यह तो करोगे है ना चलिए आये कर लेते हैं ठीक है कर लेते हैं अब पहले 5 तो यह आ गई पहली 5 है यह शुरुआत की 5 तो हमें अंतिम में ही जोड़ना है बस इस पांच है तो इसके आगे चलिए 67 के बाद क्या आएगा 69 फिर क्या आएगा बुले ना 69 के बाद 71 फिर क्या आएगा 73 3 3 6 और एक और आजाएगी 75 यह इतने सारे नंबर आ गए अब मुझे यह बताईए बीच का क्या बीच का क्या है ना अगर आप से पूछे बीच का क्या है तो आप क्या बताएंगे जल्दी से बताईए पीच का आप क्या बताएंगे बताईए ना क्या होगा अब देखें यहां मैंने क्या लिया है सभी बिश्म लिया है तो यहां पर एक काम करेगा इसको लिख दीजिएगा विस्म क्या लिख दीजिएगा विस्म ठीक है सभी कि नो क्रमागत बिसम संख्याओं का सब्सक्या होगा जब चुरुवात की पांच का दिया है उप्सक्राइब यहां पर चार इधर आगये और चार इधर आगये तो बच में कोन बच गया 67 option कहीं दिख रह थो लिए आपसन्डी स्क्राइब आपसंडी स्क्राइबुलियर असलिए आपसंडी स्कूत है अच्छा यह बनानले जाया होता बिश-वाल दीक को भी करती है तोब माँखर सुषटे त्लोग मेंधा शूर क馨नले नहीं कि आथा इस इसके पहले है श्ष्छ 62 फिर क्या आता 61 आता ना बोलिए अब शुरुवात का पांच है तागे बढ़ा दिए 66 67 68 और 69 नहीं होते न वहीं होते न वहीं तीन तीन छे तीन नो हो जाता है ना तो बीच का क्या बसता चारिसों घटा दो चारिसों घटा दो तो उत्तर क्या था 65 अगर सभी नो क्रमागत बिच्व ना लिखा होता तो लेकिन मैंने पहला वाला यह कोन सा किया है बिच्वर्व और यह क्या लिखा है सभी हुशा थम पर तो आप यह दो क्वेश्चन बन गए कर एक में उत्तर किया आएक 67 एक में 65 ठिक दो नों अप्शन में था था तो हम 67 ले लिए को हमने क्या च देखें यहां तक चलिए अगला कुश्ण देखते हैं कुश्ण नंबर 17 कौन सा है सवाल सवाल नंबर 17 काफ़ इंपॉर्टन सवाल है यार इसको ध्यान से है ना सवाल पढ़ता हैं दिखें क्या लिखा है सवाल में लिखा है तेरा दो अंकिये क्रमाकत विश्ण संख्याओं को दिया गया है तो ऐसी पांच संख्याओं का माद्य 49 है तो सभी कि तेरा संख्या का माध्य क्या होगा देखो सीरी सी बात है माध्य मतलब क्या होता है बीच का ठीक जो आउसत ही मान लो आप इसको क्या मान लो और सब्सक्राइब कभी कभी आउसत ना माध्य दे दे तो परिशान नहीं होना है ठीक है अब उसने का तेरा अंख है कितने अंख कि ऐसी पांच संख्याओं का माध्य कितना 49 तो ठीक है या पांच का तो पता है शुरुआत करते हैं कि यहां लिए 39 क्रमागत है ठीक है क्रमागत है तो लिख देते हैं कितना जाएगा 40 और 41 यहां 38 और 37 कि सभी की बात कर रहें ब इसम संख्यां है अब कि समय तक तक हो गया हमें 13 मदर तक आगे बढ़ना थे यह कौन रोग का है आपको टिक है कि नहीं चलिए यह बढ़ते हैं कितना जाएगा 45 फिर 47 फिर 49 फिर 51 फिर 123456 देखा जाए तो अगर 13 नमबर है कोई चीज का 13 नमबर है चलिए लिखी लेते हैं 123456789 फिर क्या जाएगा 10 नमबर पे 53 फिर 55 फिर 57 कितने हो गए 12345678910 11 12 और अगला जाएगा 59 अब मिड का निकाल लीजिए 123456 तो यह आजाएगा यह है 123456 6 इदर आगया 6 इदर आगया तो बीच वाला बज़ गया तो बीच वाला क्या बज़ गया बुलिए ना 57 और ऑप्शन में कहीं दिख रहा है जी 47 ऑप्शन सी में दिख रहा है ऐसे कर लेंगे है ना क्या किया मैंने कुछ नहीं किया क्यूंकि मुझे पता है बीसम ध्यान नहीं दिया ठीक तो आपको भी एकदम सत्र करें यह काम करना है ठीक है आप हलका से भी डगमक करेंगे ना ऑप्शन में वह उत्तर आ जाता है आपको दिखे गा रहे हां है लगा के आगे बढ़ गए लेकिन बाद में पता चला अच्छा यह तो पड़े नहीं ते गलत हो जाएगा तो ऐसे नहीं करना है ठीक है चले अब अगला क्वेशन दिखें क्वेशन नमर 18 काफी इंपॉर्टन क्वेशन है द्यान रखेंगा इस बात को ऐसे क्वेशन एक्जाम में पूछे जा सकते हैं आपसे क्या लिखा है अगर पहली तीन संख्याओं का औसट एक सो बीज दिया हो तो सभी साथ संख्याओं का और इसके बाद एक सो बाइस पूछ रहा है सभी साथ सुरुवात का दे दियो बाइस चार आगे बढ़ जाओ ना चार आगे बढ़ जाओ कितना जाएगा 124 फिर 126 128 और 130 है कि नहीं तो बीच में कौन बर्चा बहिस साथ हो गए ना तीन इधर तीन इधर एक यह कौन आ गया 124 ऑप्शन सी करेक्ट मुझे नहीं लगता कोई समस्या हुई होगी अभी तक ठीक है आज हम लोग क्रमागती के रहेंगे और एक अंतिम सवाल है यह आपके लिए होमोग है क्या है होक है बुले ना होमोग अच्छा लगता है कि नहीं आप सबको अच्छा लगे या ना करे करना तो करना है और इसका कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि उत्तर क्या होगा सवाल क्या है सभी 9 क्रमागत बिसम संक्याओं का ऐससस 17 है जो सबसे चोटी और बड़ी संक्या का गुड़न फल वताई है ठीक बहुत आसान सा सवाल है उम्मीद है कि आप बहुत बहतर करेंगे और उत्तर आप मुझे comment box में जरूर करेंगे तो अभी तक हमने ओसत में कितने question कर लिए 19 अभी लगभग 31 question बचे हैं जो इसके हैं तो लगभग 3 session और आएंगे 10-10 question के तो हमारा यह complete उसके बाद पिवा क्यों कर लेंगे और सथ एकदम जड़ से खतम मैं कर रहाँ जड़ से खतम यार यहीतना करना है प्लीज इस्टे पॉजिटिव और क्या करना है इसको यही क्लोज करिए इस question को करके मुझे comment box में comment कर दीजिए तब तक के लिए thank you so much to all of you अगले session में फिल से मिलते हैं अगर वीडियो पसंद है तो like और प्लीज सेर करते रहे हैं ज्यादा ज्यादा लोग जोड़ेंगे तब ही मजाएगा और टेलिग्राम चैनल को जोईन होना ना भूलिएगा ठीक है बाबाई